अभी सीएम Punk की जो गर्मी है उनके बारे में जो बातें बहुत ज़्यादा चल रही है उनके WWE में आने की, लेकिन एक चीज़ क्लियर मैं आपको करना चाहूँगा। जैसा आपको पता है टोनी खान ने फायर किया, सस्पेंड किया, टर्मिनेट किया सीएम Punk के कॉन्ट्रैक्ट को एईडब्ल्यू से। तो उसके बाद अभी ये था कि सीएम Punk का क्या जवाब आ रहा है, क्योंकि कुछ बहुत एक्सप्लोसिव चीज़ बाहर आएगी ऐसा हमको पता चल रहा था, अभी तक वो नहीं आई है। लेकिन एक क्लैरिटी ये है कि सीएम Punk ऐसा कोई भी लीगल एक्शन नहीं ले रहे जो कि पेंडिंग है टोनी खान के अगेंस्ट में, या फिर वो कोई ऐसा कंसिडर भी नहीं कर रहा ऑप्शन कि उनको कोई लीगल लीगली जाना है टोनी खान के अगेंस्ट या फिर एईडब्ल्यू के अगेंस्ट। सब ऐसा आप सोचोगे कि ऐसा ऐसा सीएम Punk करेंगे भी क्यों, क्योंकि हो सकता है भाई उनकी इमेज या उनकी काफ़ी सारी पता नहीं भाई भसड़ बहुत रहती है यार, तुम्हें पता है कोर्ट कचहरी के चक्कर में क्या सब होता है। लेकिन ऐसी सिचुएशन कोई भी नहीं है, क्योंकि अगर ये सिचुएशन होती है तो ऐसे में फिर सीएम Punk के WWE return को प्रॉब्लम हो सकती है अगर वो सर्वाइवर सीरीज के अंदर हो रहा है तो। तो इसलिए यहाँ पर जो मामला है वो क्लियर है, सॉर्टेड है, ऐसा कुछ पंगे वाली बात है नहीं। And now it is time to roll the intro. Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका Voice Of Wrestling के एक और नए एपिसोड में, एपिसोड नंबर 223। और सबसे पहले शुरुआत करते हैं मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप के साथ। लास्ट वीक की जो मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप थी वो थी 1.353 मिलियन व्यूअर्स, जो कि 2020 दिसंबर से मैंने आपको बताया था कि WWE की लोएस्ट है। अब और नीचे आ गई है क्योंकि इस हफ्ते की जो व्यूअरशिप है वो है 1.33331 मिलियन व्यूअर्स, मतलब कि पहले से भी थोड़ी सी कम हो गई है। अभी I think competition उनको ज़्यादा मिल रहा है बाकी शोज से, इस वजह से ये हो रहा है। बट मैं तो मंडे नाइट रॉ के शोज रिसेंटली काफ़ी इंजॉय कर रहा हूँ, बावजूद इसके कि वहाँ पर कोई ऐसा भी नहीं है कि बहुत तगड़ी स्टार पावर है फिर कोई वाव फैक्टर है। मैं कह रहा था कि वाव फैक्टर होना चाहिए, लेकिन पता नहीं अब ट्रिपल एच कैसे बुक कर रहे हैं ये। मुझे मंडे नाइट रॉ के शोज को देखने में बहुत मजा आ रहा है। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और ये तो काफ़ी एक्साइट कर देगी आपको, खुश कर देगी। फुटबॉल के फैंस हो तो, तो फिर सोचोगे आप पता नहीं क्या ही होने वाला है, हमारा भगवान उतर के आ रहा है। क्योंकि Ronaldo के बारे में ये अपडेट है कि WWE पूरी ताकतें जोरों शोरों से लग गई है कि कैसे भी करके Cristiano Ronaldo को जो है WWE के क्राउन जूल शो में अपीयर करवा दे। अभी आपको पता है जो सऊदी अरेबियन का पूरा फुटबॉल है, वहाँ पे Ronaldo जो है करंटली फुटबॉल खेलते हैं, अपने आपको पता है क्लब ज्वाइन किया उन्होंने वहाँ पे, तो वहाँ की ऑलरेडी सऊदी अरेबिया से उनके अच्छे रिलेशन है, रिलेशन है क्या भाई, वहीं पर रहते हैं, वहीं पर काम करते हैं वो। और जो सऊदी अरेबिया का खुद के लोग हैं वो चाहते हैं, जो रियाद की जो पूरी जो उनका चल रहा है कि शोज़ को बड़ी फील देनी है हमको, तो WWE अगर Ronaldo को लेके आ जाती है तो फिर आप इमेजिन ही कर सकते हो कि क्या बम फटेगा WWE में। हो सकता है अगर आप ऐसे, ये तो Ronaldo के बारे में पता तो हर किसी को होगा, चाहे वो फुटबॉल को फॉलो करे या फिर ना करे, क्योंकि डेफिनेटली टॉप 10 या 5 पर्सनालिटी में उनको गिन सकते हैं वर्ल्ड की मोस्ट फेमस इस समय। तो ऐसे नाम को लेके आना कंपनी में अपने आप में बहुत बड़ी डील होगी अभी। लेकिन रिपोर्ट ये है कि WWE कोशिशें कर रही है, ऐसे कंफर्म मान के मत बैठना कि वो चीज़ हो ही जाएगी। बट अगर पावर्स में लोग बैठे हुए हैं सऊदी अरेबिया के अंदर, क्योंकि WWE की एफर्ट नहीं है, ये सऊदी अरेबिया के जो वहाँ की मैनेजमेंट है उनके भी एफर्ट है, और वो लोग के अगर ऊपर भरोसा किया जाए तो आपको पता है बहुत दमदार लोग हैं, जो चाहते हैं वो कर जाते हैं वो, तो फिर ऐसे में Ronaldo के आने की जो पॉसिबिलिटी है फिर वो बढ़ जाती है। लोग अभी से बोल रहे हैं भाई कुछ सोचने की जरूरत नहीं है Ronaldo को करवाना क्या, ऑब्वियसली रेसल वेसल करना क्या, मतलब क्या आप सोच रहे हो, सोच भी क्यों रहे हो, वो कोई प्रो रेसलर नहीं है, लेकिन आपको एक मूवमेंट क्रिएट करना Roman Reigns जैसे सुपरस्टार के साथ, वो डेफिनेटली WWE कर सकती है। और फैंस बोल भी रहे हैं यार Roman Reigns versus Ronaldo for the undisputed WWE universal championship, वो तो नहीं, बट हाँ अगर Ronaldo आ रहे हैं तो ऐसा बहुत हद तक पॉसिबल है कि क्या पता बड़े स्टार जैसे Roman Reigns के साथ उनको मूवमेंट मिल जाए, क्योंकि WWE चाहेगी ना कि हमारा जो सबसे बड़ा स्टार है वो साथ में फ्रेम शेयर करे Ronaldo के साथ, ताकि जब भी Ronaldo के बारे में बाहर बात हो WWE के रेफरेंस में तो फिर पता चले इस सुपरस्टार के बारे में जो कि कंपनी को कैरी कर रहा है। तो ये सिनेरियो जो है हो सकता है, और अगर ऐसा हो गया तो अपने आप में इस बार का जो क्राउन ज्वेल है वो बहुत ज़्यादा स्पेशल हो जाएगा। अगली स्टोरी नटालिया से रिलेटेड, आपको लग रहा होगा कि नटालिया के बारे में मैं क्यों बात कर रहा हूँ जब मैं रॉ के शो में उनके बारे में ज़्यादा बात नहीं करता रिव्यू करते हुए, लेकिन गाइस कुछ है बड़ा इंटरेस्टिंग यहाँ पे बताने के लिए। जो बैकी लिंच ने ओपन चैलेंज किया था, एक्चुअल में वहां पर टीगन नॉक्स को आना था, बैकी लिंच ने टीगन नॉक्स को पिक किया था कि वो मेरे चैलेंज को एक्सेप्ट करेगी, लेकिन WWE ने नटालिया को वहां पर डाला एक तरीके से उनको अप्रिशिएट करने के लिए जितना हार्डवर्क या वर्क हॉर्स है वो WWE के लिए। जब वो सुपरस्टार स्पेक्टेकल में भी आई थी तो वहां पर भी उन्होंने दो बार कंपीट किया था क्योंकि बैकी लिंच नहीं आ पाई थी, तो एक तरीके से ये उनको रिवॉर्ड मिला। और नटालिया एक वो सुपरस्टार है भाई, भले आप बोले यार चलो अच्छे नहीं है, हमको पसंद नहीं, इंटरेस्ट नहीं आ रहा, लेकिन जब भी किसी सुपरस्टार के ऊपर भरोसा दिखाने की बात हो तो विमेंस डिवीजन से जो सबसे पहले नाम निकल के आता है वो नटालिया का है। और नटालिया के लिए एक लाइक तो बनता है इस वीडियो को लाइक करके। ये हो गया मेरे लाइक मारने मांगने का तरीका। अगली स्टोरी मैट रिडल से रिलेटेड है। तो मैट रिडल के बारे में मैंने आपको बताया था कि उनका जेएफके एयरपोर्ट में पता नहीं कोई कांड हो गया, उसके बाद वो मंडे नाइट रॉ पे नहीं आए, मेडिकल इशू हुआ, लेकिन इस बार भी मंडे नाइट रॉ पर वो नहीं आए। तो फिलहाल तो सिचुएशन यही है कि प्रॉब्लम नहीं है मैट रिडल के साथ कोई, उनको एक्चुअल में मेडिकल सिचुएशन की वजह से वो चीज़ हो रही है। इवन बैक स्टेज भी नहीं थे वो मंडे नाइट रॉ में। तो अभी थोड़ा सा दो बार लगातार ना रॉ में अपीयर होने से कुछ तो अनसर्टेन सिचुएशन लग रही है, बट होपफुली कुछ नहीं है मैट रिडल के साथ, और कुछ होगा तो फिर मैं आपको तो सबसे पहले बता दूंगा। कुछ टाइम पहले मैंने आपको बताया था कि विंस मैकमैहन को जो है अपनी स्पाइनल सर्जरी से गुजरना पड़ा है, जो कि उनके लाइफ को हमेशा के लिए इफेक्ट करेगी, क्योंकि भाई स्पाइन आपको पता है हमारी सबसे one of the most important ऐसे पार्ट हो पार्ट्स में से होता है बॉडी का, भाई चल फिर रहे हैं उसकी मदद से ही हम लोग। तो अब जो है कुछ गुड न्यूज़ है विंस मैकमैहन के बारे में, और उन्होंने जो है जिम को दोबारा से ज्वाइन कर लिया है, दोबारा से अब उन्होंने जो वर्कआउट वर्कआउट है वो करना शुरू कर दिया है। इवन अभी ना इनकी टीकेओ ग्रुप की कोई मीटिंग वगैरह भी प्लान हो रही है, जो नया स्टाफ आया है साथ में मिलकर अपनी जो टीम मीटिंग है उसको भी करेंगे। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ भाई एंडेवर यूएफसी और ये WWE के मर्जर ये जो भी हुआ है, क्योंकि अब ऐसा लग रहा है कि बड़े बड़े दिमाग, नए नए दिमाग सोचने के लिए आ गए हैं। WWE वैसे ही बहुत ग्रो कर रही थी, निक खान उसमें और मस्त रोल ऐड कर रहे थे, और एंडेवर वाली चीज़ की वजह से चांदी होने वाली है WWE कंपनी की और हम फैंस की शो को देखने के लिए। अगली स्टोरी WWE के इस साल के December में होने वाले प्रीमियम लाइव इवेंट से है, और कुछ है ही नहीं यहाँ पे बात करने के लिए, क्योंकि करंटली WWE ने नहीं प्लान किया है एज ऑफ now कि December में उनका कोई प्रीमियम लाइव इवेंट हो। I think सही भी है, क्योंकि crown jewel survivor series already बहुत आसपास है, उसके बाद रॉयल रंबल बड़ा शो है, और रॉयल रंबल के लिए अच्छी सी हाइप बिल्ड बनाने के लिए अगर एक महीना ना भी हुआ तो मुझे लगता नहीं कोई प्रॉब्लम है। और जितने अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं रिसेंटली रॉ स्मैकडाउन के शोज। मुझे बताना ही, मैं ही बोल रहा हूँ रॉ स्मैकडाउन के शो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं या आपको भी लग रहा है? क्योंकि मैं मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद ऐसा तो नहीं हो रहा कि मुझे ही लग रहा है, बट मैं देख रहा हूँ बाकी जगह तो फिर कुछ लोगों के रिएक्शन नेगेटिव भी हैं। आप बताना एक बार, कमेंट जरूर करना इस वीडियो में आपको क्या लग रहा है। तो फिलहाल अपडेट ये है कि December में शायद WWE कोई भी प्रीमियम लाइव इवेंट नहीं करवाने वाली। नेक्स्ट बात करते हैं जॉन मॉक्सली के बारे में, डीन एम्ब्रोस के बारे में। तो रिसेंटली उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में ये कहा कि उनकी जो बॉडी में जो उनको जॉइंट्स फील होते हैं, डॉक्टर ने ये बताया उनको कि वो सत्तर साल के बूढ़े के जैसे हैं और जब भी वो मॉर्निंग में उठते हैं या फिर मूव कर रहे होते हैं अपनी डे टू डे एक्टिविटी में, उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। और इस बात को एडमिट भी किया जॉन मॉक्सली ने कि जिस तरीके का रेसलिंग स्टाइल उन्होंने अडेप्ट किया है पूरा अपने प्रो रेसलिंग के करियर में, वो इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है। और इन सारी चीज़ों की वजह से डीन एम्ब्रोस खुद ये बात मानते हैं कि उनका जो करियर है वो थोड़ा कम हो सकता है जितना वो लंबा जाना चाहिए था। अभी तो वो इस समय AEW के साथ कॉन्ट्रैक्ट में है, दो हज़ार सत्ताईस तक छब्बीस तक वो कॉन्ट्रैक्ट में है, तो तब तक तो वैसे भी वो उस कंपनी में रहने वाले हैं। लेकिन जो मैं बोल रहा हूँ कि WWE में आना भी उनका तय ही है भाई, ऐसा तो नहीं होगा कि वो WWE में आएंगे नहीं, एक पॉइंट पर तो आएंगे ही ना भाई। अब जब बॉडी जवाब दे रही है तो जिस चीज़ के लिए वो पसंद करते हैं रेसलिंग को, जब वो कर ही नहीं सकते तो थोड़ा सॉफ्ट खेलने के लिए WWE में ही आना पड़ेगा। तो मैं तो बोलूँगा भाई मॉक्सली यार थोड़ा हल्के से काम लो यार, अभी WWE में भी तुमको आना है, क्योंकि वो शील्ड का रियूनियन वाला मूवमेंट उस पिक्चर को दिमाग में फ्रेम करके ही ऐसे अंदर बटरफ्लाइज होती हैं, तो ऐसा मत करो यार, थोड़ा आराम से। I think John Moxley खुद अब इसके ऊपर सोच विचार ज़रूर करेंगे। होपफुली उनका करियर लंबा जाए, ऐसा ना हो कि उनको ऐसे रिटायरमेंट वाली नौबत जो है जल्दी आ जाए। बट जैसी वो बात बोल रहे हैं, और इवन उन्होंने ये भी बोला कि वो बहत्तर साल, क्योंकि दो साल पहले उनको पता चला था कि उनके साथ ये सिचुएशन है, तो वो कहते हैं उनकी बॉडी उस हिसाब से बहत्तर साल की हो चुकी है। पता नहीं ऐसे स्टेटमेंट बोलने में भी डीन एम्ब्रोस को डर नहीं लग रहा है, एक कमाल ही है। अगली स्टोरी John Cena से रिलेटेड है। तो John Cena के बारे में आपको पता होगा कि क्राउन ज्वेल की सऊदी अरेबिया के शोज में वो अपीयर नहीं होते। एक वो जमाल का कि कुछ कुछ तो प्रॉब्लम हुई थी उनकी, है ना, वो मैं वर्ड नहीं बोलना चाहूँगा यहाँ पे क्योंकि फिर वीडियो वगैरह सेंसर मतलब प्रॉब्लम होती थोड़ी सी। तो इसकी वजह से John Cena कॉन्ट्रोवर्शियल रीजन की वजह से सऊदी अरेबिया नहीं जाते थे, लेकिन अब इस बार वो सऊदी अरेबिया के शो में आ रहे हैं। तो इसके पीछे सिंपल सा रीजन ये है कि अब बाकी सारे लोगों ने भी सऊदी अरेबिया में जाके काम करना, सिर्फ WWE के बारे में बात नहीं हो रही है, हर तरीके से बात हो रही है पूरी, इवन पूरी जो ग्लोबली है सऊदी अरेबिया में जो बिजनेस है वो लोग काफ़ी बनाने के लिए जा रहे हैं। तो अब ऐसा ये काफ़ी इन कॉमन इन जनरल हो गया है, तो इसलिए John Cena काफ़ी सेफ फील कर रहे हैं कि चलो अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, अब मैं जाके आराम से शो में कम्पीट कर सकता हूँ, और इसीलिए वो क्राउन ज्वेल में आएंगे भी, और चांसेस पूरे पूरे हैं कि वो एक रेसलिंग मैच करने के लिए आएंगे। John Cena के बारे में एक छोटी सी बात और है बताने के लिए। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि सोलो सिकोवा के साथ या तो रॉयल रंबल में या फिर रेसलमेनिया में हो सकता है WWE एक मैच कर रही है, लेकिन ऑस्टिन थ्योरी के साथ मैच होने की दोबारा से कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये भी बोल रहे थे यार कि जो ऑस्टिन थ्योरी को नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा है John Cena के साथ फ्यूड करके, हो सकता है दोबारा से उनकी फ्यूड करें तो उनका जो इंपैक्ट नेगेटिव में वो पॉजिटिव में आ जाए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। जो John Cena और ऑस्टिन थ्योरी के बीच हो चुका वो हो चुका। WWE के लिए अब डिफरेंट प्लान्स ही होंगे जो उनका अब रन चलने वाला है रेसलमेनिया तक। अब ऑस्टिन थ्योरी के बारे में बात चल रही है तो उनका एक ट्वीट आपको जरूर दिखा देता हूँ। ऑस्टिन थ्योरी ने यहाँ पे ट्वीट किया, वो जो रॉक का ट्वीट मैंने इससे पहले आपको दिखाया था ना, जो कह रहे थे वो मेरा लाउडेस्ट रिएक्शन है, वो कहते हैं I am so grateful and humble that I could give you the loudest crowd reaction of all time, यानी ऑस्टिन थ्योरी की वजह से रिएक्शन आया है, ऐसा ऑस्टिन थ्योरी का कहना है। Also I don't need you to tell me how talented I am, I already know that. और साथ में वो लिखते हैं योर फेवरेट ए होल। <laughs> ये जो उन्होंने बात बोली है, मेरे को सही में हील होने के ये बहुत मस्त नजर आते हैं। फायदा है कि किसी बड़े सुपरस्टार को बहुत खुले आम तुम रोस्ट कर सकते हो और फिर तुमको आराम से अटेंशन भी मिल जाती है, और ये फायदा इस समय ऑस्टिन थ्योरी ने लूटा। आठ हज़ार के आसपास लाइक्स भी हो चुके हैं इसके ऊपर, लेकिन बंदा टैलेंटेड है, ये बात मैं भी बोलूँगा, भले ही ऑस्टिन थ्योरी को बताने की ज़रूरत ना हो। ये ऑस्ट्रेलिया के बारे में मैंने आपको बताया था कि WWE 2024 में एक बड़ा सा इवेंट प्लान कर रही है, उस पर सत्तर हज़ार की कैपेसिटी है। तो आपको पता है क्या दिखेगा, आपको ये दिखेगा कि जो ऑस्ट्रेलियन टैलेंट्स हैं WWE के पास, उनको WWE थोड़ा सा और नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएगी, ताकि जब वो ऑस्ट्रेलिया का शो हो तो फिर ऐसे में वो जो फैंस हैं उस चीज़ को पसंद करें। अब एक काम मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, अभी करंट रोस्टर में, मेन रोस्टर में, रॉ स्मैकडाउन में कौन कौन ऑस्ट्रेलियन सुपरस्टार हैं, जरा बताना मुझे कमेंट सेक्शन में। मेरी नज़र में भी कुछ हैं, लेकिन देखते हैं कि आपकी जो नॉलेज है वो कितनी अच्छी है। और आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी कुछ ऐसी है ना, आ, कूद जाओगे, उछल जाओगे, मस्त हो जाओगे, जिंदाबाद हो जाओगे, सब कुछ हो जाओगे। क्योंकि रैंडी ऑर्टन के बारे में जो इतने टाइम से मैं आपको बातें बता रहा था कि 2023 से पहले एक्सपेक्टेड है कि वो वापस आ जाएंगे, WWE जो है उनको रोड टू रेसलमेनिया वाले ट्रैक पे फिर लेके जाएगी, फिर रेसलमेनिया में उनके लिए शायद एक बड़ा प्रोग्राम होगा। तो रेसल ऑप्स की तरफ से एक ट्वीट आता है जिसमें एक फैन ने उनको वीडियो सेंड करी है और यहाँ पे WWE परफॉर्मेंस सेंटर में पहुंचे हुए हैं रैंडी ऑर्टन। और मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, जब कोई सुपरस्टार परफॉर्मेंस सेंटर में पहुंचता है तो इसका मतलब कि वो तैयार है अपने WWE return के लिए, वो ट्रेन कर रहा है WWE return के लिए, और इसकी बातचीत शुरू हो चुकी है WWE के साथ अपने प्रोग्राम के लिए, अपने प्लान के लिए जो वो करेगा अपने रिटर्न के बाद। तो रैंडी ऑर्टन के बारे में जहां मैं एक टाइम पर सुन रहे थे भाई रिटायर हो जाएंगे, क्या हो जाएगा, अभी मामला कुछ भी ऐसा नहीं है, बहुत मस्त और हेल्दी है इस समय रैंडी ऑर्टन, और बहुत जल्दी अब आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि रैंडी ऑर्टन वापस आने वाले हैं। इससे बड़ी गुड न्यूज़ के साथ मैं इस वीडियो को एंड नहीं कर सकता, तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना। ये वीडियो अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ जो WWE में इंटरेस्ट रखते हैं उनके साथ आप चैनल इन वीडियोस को शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। And I will see you guys in my next video.